नमस्कार, मैं भाषा और न्यूज़ क्लिक की खास रिपोर्ट में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं जलवायु परिवर्तन पर। जलवायु परिवर्तन को लेकर COP26 हुआ, जिसमें दुनिया भर के नेता और तमाम उनके प्रतिनिधि शामिल हुए। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रबीर पुरकायस्थ। प्रबीर, हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि जो COP26 हुआ ग्लासगो में, वहां पर क्या निकला? दुनिया को बचाने की जो जद्दोजहद चल रही है, जिस तरह से बाढ़, भीषण सूखा, तूफान इस दौर से गुजर रही है, तापमान बढ़ रहा है, क्या जो पूरा का पूरा गतिरोध था Paris Agreement के बाद से, ग्लासगो का जो एग्रीमेंट हुआ है, जो समझौता हुआ है, क्या हम दुनिया कुछ कदम आगे बढ़ी है दुनिया को बचाने के लिए?
देखिए, नकारात्मक अगर दृष्टिकोण न रखें तो ये है कि एकदम विफल हो रहा है जलवायु बचाने की कोशिश, ये नहीं है कि अभी बातचीत तो जारी है, बातचीत अभी भी चल रही है कि हमें कुछ करना चाहिए। और ये भी कहा जा रहा है कि जिस प्रगति से हम बढ़ रहे हैं उसका नतीजा अच्छा नहीं होगा दुनिया के लिए। पहले एक फीलिंग्स थी कि ये तो गरीब देशों के मामला है, उनमें गर, गर्म देशों का मामला है, उनमें टेम्परेचर बढ़ेगी तो हमारा क्या होगा, हम तो ठंडे देश हैं। अमेरिका हो, यूरोप हो, कनाडा हो, उनको ये कि हमारा इसमें ख़ास होने वाला नहीं है, तो ग्लोबल वार्मिंग इनका प्रॉब्लम है, हमारा नहीं, हम तो बिजनेस एज यूजुअल करेंगे। पर ये जो रवैया था उस पर टूटा जो है भ्रम इस बात से है कि जो एडवर्स वेदर इवेंट्स कह रहे हैं कि बाढ़ आना, सूखा पड़ना, 50 डिग्री कनाडा का जगह समर में बढ़ गया टेम्परेचर, आग लगना, ये सबसे उनको लग रहा है कि वो भी नहीं बचेंगे। तो इसीलिए थोड़ी सी सीरियसनेस फिर इस Climate change एग्रीमेंट के तहत दिखाई पड़ रहा है। इरादे अच्छे हैं, अच्छी बात है, पर कदम क्या हुआ है? आप जब पूछते हैं कि कदम अभी भी ठोस रूप में नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि दो चीज़ इसमें है। एक तो है कि जो अनुन्नत देश है, गरीब देश है, उनके लिए उनको ज़्यादा ऊर्जा चाहिए, और उस ज़्यादा ऊर्जा जो उनको चाहिए उसके लिए अगर वो Fossil fuels ना इस्तेमाल कर पाए, कोयला हो, तेल हो, गैस हो, तब उनके लिए जो करना पड़ेगा कि रिन्यूएबल्स पर काफ़ी पैसा खर्च करना पड़ेगा। पैसा उनके पास है नहीं। और जो अमीर देश है, जो पहले इस तरह के कोयला जला के अपना प्रगति कर चुके हैं, वो कह रहे हैं कि पैसे के बाद हम अगले साल करेंगे, इस साल आप ये गारंटी दीजिए कि आप ये चीज़ें नहीं करेंगे। और इसीलिए हम चाहते हैं कि सबसे और गारंटी लें कि दुनिया को बचाने के लिए वो क्या कदम उठाएंगे, पर इसके लिए जो पैसा चाहिए इसकी बातचीत बाद में करेंगे। अब देख लीजिए पेरिस एग्रीमेंट में, Paris Agreement में ये बात हुई थी कि 100 बिलियन डॉलर हम 2020 से देना शुरू करेंगे पर साल, अभी तक नहीं हुआ।
एक चीज में, हाँ। जी,
इसकी गारंटी की बात तो दूर रही, दूर ही रही। इसका क्या होगा, अभी फिर वही आशा है कि हाँ हम करने वाले हैं। तो यह चीज़ जो है कि दो चीज़ जुड़ी हुई है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए हमें क्या कदम उठाने चाहिए और जो गरीब देश है उनको क्या सहूलियत मिलनी चाहिए इस ट्रांजिशन करने के लिए जुड़ी हुई सवाल है। Paris Agreement को अलग करके विफल होने का एक रास्ता पहले से ही तैयार कर दिया था। हकीकत यह है कि बातें अच्छी हुई है, अच्छी बात है, पर ठोस कदम क्या होगा?
जो होना बंद हो गई थी, जो पिछले कुछ सालों में बिल्कुल अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य से ठंडा पड़ गया था मामला, लग रहा था कि अब पृथ्वी की चिंता किसी को नहीं है, तो उस दिशा में थोड़ी सी चिंता कम से कम आई, क्योंकि तमाम नेता आए, उन्होंने बड़े-बड़े वादे भी किए।
ठंड पड़ गया, ठंडा पड़ गया था।
तो क्या इन वादों में और जो आप कह रहे हैं, मेरा बहुत ठोस सवाल आपसे है कि यहाँ से आपको लगता है कि आगे की जो लाइन निकलनी चाहिए पैसे के बारे में, क्योंकि पैसा भी एक अहम मुद्दा जो आया भी, तमाम लोगों ने रखा भी, तमाम गरीब देशों के जो नुमाइंदगी हुई, रिप्रेजेंटेशन था, उन्होंने कहा कि हमें चाहिए, और आप जो अध्ययन हुए हैं कि विकसित देश जो पहले कर चुके हैं, तो क्या उस पर कुछ चर्चा होगी? सवाल है कि बिल्ली के गले में घंटी कैसे बंधेगी?
देखिए, अगर हम देखें जिसको कार्बन बजट कहते हैं, सो वो 14% ही बचा है हमारे पास डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे रहने के लिए। मतलब ये 14% जो बजट है, ये सोच लीजिए कि अगला 20-25 साल तक ख़त्म हो जाएगा। तो डेढ़ डिग्री अगर कर, के अंदर हमें रहना है तो हमारे पास बजट, कार्बन बजट बहुत कम बचा है। तो हम ओवरशूट करने वाले तो मान के चलना पड़ेगा आज के तारीख पे, क्योंकि अभी भी जैसे आपने कहा, हम जो कह रहे हैं कि ठोस कदम की बात अभी भी नहीं हुई है, ख्वाहिशें जताई गई है, पर इस वक्त जो अगले 10-15 साल जो कदम लेनी चाहिए वो कदम लेने के दिशा में उस तरह से कोई परिवर्तन नहीं है। डेढ़ डिग्री का जो टारगेट है, लगता है हम उसको हार चुके हैं, क्योंकि इसमें इस तरह का कोई अर्जेंसी नहीं दिखाई पड़ रहा है जो भारी मात्रा में ग्लोबल वार्मिंग गैसेस पैदा कर रहे हैं उन पर रोक टोक के बारे में। इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो अमेरिका लेके है, सबसे हिस्टोरिकली सबसे ज़्यादा वो ग्लोबल वार्मिंग का जैसे ग्रीन हाउस गैसेस कहते सबसे ज़्यादा कर चुके हैं। हिस्टोरिकल एमिशंस अमेरिका का सबसे ज़्यादा है, इसके बाद हिस्टोरिकल एमिशंस यूरोप और चीन और इंडिया के भी नाम आता है। पर एक चीज़ देखिए, हम बड़े देश हैं, वन आबादी के हिसाब से।
आबादी के हिसाब से जी।
तो ये हम कहें कि चीन इंडिया को फ्रांस और जर्मनी से कंपेयर करना पड़ेगा, कोई माने नहीं रखता क्योंकि उसके पॉपुलेशन हमसे एक दसवां हिस्सा है। तो इसीलिए जब ग्लोबल वार्मिंग की बात होती है, पर कैपिटा कितना ग्लोबल वार्मिंग गैसेस आप छोड़ चुके हैं उसकी बात होती है। उसकी अगर मानचित्र देखें, मैप देखें, तो देखेंगे हम बहुत नीचे हैं, चीन थोड़ा सा बीच में है, यूरोपियन यूनियन और अमेरिका उसके आगे है। तो इसीलिए जो क्योटो प्रोटोकॉल से बात शुरू हुई थी, जो Paris Agreement ने छोड़ दिया कि हमारे जॉइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बट आइडेंटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी ने, बराबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ने, डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसी को कम किसी को ज़्यादा करना पड़ेगा हिस्टोरिकल एमिशंस को देखते हुए। ये Paris Agreement में ये बात नहीं रही और अभी भी ये बात इस दौरान भी नहीं रही। सिर्फ बातें हो रही है कि आप कितना काटेंगे, ये बात आएंगे।
कितना काटेंगे, हाँ।
और इसमें भी उन मुल्कों से पूछा जा रहा है जो एक्चुअली खासतौर से हिंदुस्तान, क्योंकि हम जो भी कहें हमारा ऊर्जा अभी भी पर कैपिटा हमको उन्नत देश की बात तो दूर रही, चीन की तरफ भी नहीं ले जाता है। हम जो कहते मिडिल इनकम कंट्री तो है, पर लो मिडिल इनकम कंट्री है। तो उस हिसाब से देखते हुए हमारा ऊर्जा अभी मेरे ख्याल से अमेरिका से एक दसवां हिस्सा हम ऊर्जा इस्तेमाल करते हैं।
हम इस्तेमाल करते हैं। हम्म।
तो और उसका ग्लोबल वार्मिंग की ग्रीन हाउस गैसेस भी हम उनसे बहुत नीचे हैं जितना पर कैपिटा हम देते हैं।
जी।
सवाल है कि ये एनर्जी से जुड़ा हुआ है, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग आपको Fossil फ्यूल जलाने से होता है और Fossil फ्यूल एनर्जी ट्रांजिशन के लिए चाहिए। जब बाद में आप रिन्यूएबल्स में जाएंगे, सस्ता ऊर्जा अगर आपके पास होगा तो आप ट्रांजिशन कर पाएंगे, क्योंकि आपके पास तब कम से कम एक बेस बनेगा इकोनॉमी का जिसके ज़रिए आप कर सकते हैं।
अपने लोगों को जिंदा रखें। और बाकी यहाँ पर एक सवाल जो बहुत बड़ा उठा और जिस पे बहुत खबरें भी आई अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में, वह भारत को लेकर आई। भारत कोयला की, जहाँ पर एक तरफ दुनिया में बात हो रही है कि फेज आउट होना चाहिए कोयला, भारत कह रहा है कि हम आ, अभी फेज डाउन करेंगे। तो ये जो सारा मामला है भारत को लेके जो चर्चा है, क्योंकि उस पर खास ध्यान देना भी चाहिए, Fossil फ्यूल की बात है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की भी बात है, लेकिन सबसे पहले ये क्या मामला है कि फेज आउट और फेज डाउन?
देखिए, एक हिसाब से तो ख़ास फ़र्क भाषा का नहीं है, मार पेच की है। वही इंग्लैंड, जो कि दो दिन पहले एक कोयला खदान शुरू करने की बात कर रहा था, कोई दशकों के बाद, वो आज कह रहा है कि कोयला एकदम जो है इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, इसको फेज़ आउट करना चाहिए। और हम एक हिसाब से अपने गले में घंटी बांधे हैं कहने के लिए फेज़ आउट नहीं, फेज़ डाउन करें। वजह क्या है? वजह यह है कि हमारे पास तेल भी नहीं है, गैस भी नहीं है। तो हमारे पास सस्ता ऊर्जा का अगर स्रोत देखें तो कोयला के अलावा है नहीं। चीन की भी यही हालत है, पर चीन हमसे आगे है, इस्तेमाल काफ़ी कोयला कर चुका है। वो कह सकते हैं और नहीं बढ़ाएंगे, अब तो अब धीरे धीरे काटेंगे। हम उस वहाँ तक पहुँचे भी नहीं हैं। हमारा पर कैपिटा एनर्जी, जैसे मैंने कहा, गरीब देशों के पास है, तो अमीर देश तो भूल जाइए। बीच जो कहते हैं मिडिल मिडिल थोड़ा अच्छा मिडिल इनकम ग्रुप में भी हम नहीं है, हम लो मिडिल इनकम ग्रुप में हैं।
वहाँ तक भी हम
तो उसको देखते हुए कि इंडिया के प्रतिश्रुति ये देना, वादा करना कि हम एकदम काटना आज ही से शुरू करेंगे, ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि अभी भी हमारा ऊर्जा पर हेड पर कैपिटा हम गरीब देशों के लगभग ही है। अब कोयला नहीं इस्तेमाल करेंगे तो गैस क्या बाहर से ख़रीदेंगे, कहाँ से खरीदेंगे, पैसा कहाँ है, पाइपलाइन यहाँ आ नहीं सकता अभी। तो ये सब देखते हुए हम ये कह, हमारे लिए कहना कि कोयला की कटौती हम शुरू करेंगे ये मुश्किल है। इसीलिए फेज़ आउट के जगह पर हमने फेज़ डाउन कहा कि थोड़ा बढ़ाएंगे। अभी इस्तेमाल जो हो रहा है, अभी भी हमारा कोयला का इस्तेमाल की जो हम प्लानिंग में है वो बहुत कम है। हम करीब 70 मेगावाट हम प्लान कर रहे हैं कि ऐड करेंगे कोयला, जबकि उसमें सैंतीस मेगा सत्तर गीगावाट हम ऐड करेंगे, जिसमें अब सैंतीस गीगावाट अभी ऑलरेडी हमारे डेवलपमेंट स्टेज में है, मतलब उस पर हम खर्चा कर चुके हैं और कंप्लीट नहीं है, पर कंप्लीट 2030 तक करने की बातें चल रही है।
हम्म कर चुके हैं।
मोदी जी ऑलरेडी वादा कर चुके हैं कि और हम कोयला बढ़ाएंगे नहीं, तो फेज़ आउट के स्थिति इसीलिए हम उस स्थिति में है नहीं, क्योंकि बिना तेल और बिना गैस के जो यूरोप करना चाहता है ट्रांजिशन, गैस और तेल इस्तेमाल करके, वो हम नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पर गैस की स्रोत है और हमारे पास नहीं है।
हम्म
तो ये एक बुनियादी फ़र्क है और इसको नज़रअंदाज करते हुए कोयला के पीछे भागना ये भी एक डाइवर्शनरी टैक्टिक्स है, ताकि ये ना पूछे कि आप कितना ग्रीन हाउस गैस पैदा कर रहे हैं, पर हाँ, फोकस ये करे कि ये जो है कोयले की वजह से हो रहा है, और कोयला तो अब यूरोप में इस्तेमाल नहीं होता है, अमेरिका में होता है।
पैदा करें, कितना पैसा दे रहे हैं।
अमेरिका का वादे का कोई माने नहीं है, क्योंकि बाइडन कुछ भी करे, दो साल बाद कौन प्रेसिडेंट होगा वो क्या कहे कि किसी को नहीं मालूम। हर प्रेसिडेंट जो है पिछले प्रेसिडेंट का जो चुक्तियाँ किया हुआ है उससे हट गए। पहले ट्रंप ओबामा के साथ और इसके पहले भी जॉर्ज बुश क्लिंटन ने जो साइन किया था उससे जो वादा किया था उससे हट गए थे। तो उनका तो वायदों का कोई कीमत है ही नहीं, जिसको कहते हैं ट्रीटी इनकेपेबल है। तो इसीलिए हमारा जो है इस तरह के वादा करना, हम अमेरिका के स्थिति में नहीं, अगर वादा करेंगे तो सब गर्दन मरोड़ के हमसे वो वादा पूरा कराएंगे। ये अनफॉर्चुनेट सिचुएशन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे है। इसीलिए हम थोड़ा आगे बढ़ के कोयला का विरोध किया। स्ट्रेटेजिकली चाइना हमारे पीछे रहा, अमेरिका भी हमारे पीछे रहा, क्योंकि चाइना अमेरिका दोनों कुछ ही दिन पहले ये एग्रीमेंट कर चुके हैं कि हम फेज डाउन करेंगे। तो हम वही चीज़ सबके सामने कह के बदनामी तो हमारी हुई, ख़ास तौर से कि मोदी जी इससे काफ़ी अपना वाहवाही लेना चाहते थे, कमिटमेंट जो कर चुके हैं, कहा चाह कि हम 2070 तक ज़ीरो ये कर देंगे, ट्रांजिशन करेंगे, ये सब कह के।
हम्म हम्म। उन्होंने कहा था वहाँ तीन सेवेंटी तक
पर इसके साथ साथ और एक बात जो है, सिर्फ कोयला के बात नहीं, हमने ये भी कहना शुरू किया है कि 2030 के हमने जो गारंटीज दिए हैं वो तभी होगा जब हमको एक ट्रिलियन डॉलर मिलेगा। तो ये भी स्वर जो है अच्छा नहीं लगा लोगों को, क्योंकि आप वायदे जब करते हैं तो उसके कंडीशंस बाद में अगर डालते हैं तो वायदे का माने नहीं होता। और ख़ास तौर से वन ट्रिलियन डॉलर ये तो पूरा दुनिया मांग रही है कि उन्नत देशों को उनको दें, तो सिर्फ हिंदुस्तान अगर कहे कि हमको भी एक और एक, एक ट्रिलियन चाहिए तो वो कहाँ तक जस्टिफाई होता।
हमको पूरा कब
और हकीकत तो बात यह है कि भारतवर्ष अपने आप को जब इतना बढ़ा चढ़ा के दुनिया में अपना सुपर पावर कह पेश करते हैं, वहाँ पर एक ट्रिलियन मांगना शुरू करें तो वो शोभा नहीं देता अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे।
सुपर पावर के तौर पर पेश करते हैं,
तो इंडिया की ये चीज़ें जो है मेरे ख्याल से फेज़ डाउन फेज़ आउट से ज़्यादा इन चीज़ों से भी हमारा छवि काफ़ी खर, काफ़ी छवि खराब हुई।
किरकिरी हुई है हमारी किरकिरी। एक आखिरी सवाल, आगे का रास्ता क्या आपको लगता है कि अभी तक कोई बाध्यकारी समझौता नहीं हुआ, कोई बाध्यकारी समझौता की राह निकलती है? और क्या धन जो सबसे बुनियादी चीज़ है दुनिया को बचाने के लिए, उस दिशा में कुछ सहमति या एक दो कदम आगे पीछे हुए हैं COP26 से हम?
मैं समझता हूँ कि जो आप कह रहे हैं बाध्यतामूलक कोई संधि की तौर तौर और बढ़ने का कोई कदम आगे नहीं बढ़ा, न बढ़ने की संभावना है। ख़ास तौर से सबसे बड़ा जो दुनिया में सुपर पावर है अमेरिका, वो इस वक्त ट्रीटी केपेबल ही नहीं है। इसीलिए Paris Agreement से ट्रंप हट जाने के बाद उसकी जो छवि निकली है कि अमेरिका के साथ समझौता करना बेकार है। अमेरिका अगर समझौता नहीं करता, कोई बाध्यता अपने ऊपर नहीं डालता, दूसरे मुल्क नहीं डालेंगे, ये तो हकीकत है। सवाल ये है कि दुनिया में प्रेशर है इस वक्त कि सभी देशों को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, तो अंदरूनी प्रेशर के वजह से काफ़ी बदलाव की संभावना है। डेढ़ डिग्री चांस बहुत कम है इस वक्त। 1.1 डिग्री अभी हो ही चुका है, अभी हमारा 70 साल और बाकी है।
लेकिन बड़ी तबाही आ जाएगी 1.5 से अगर तापमान बढ़ेगा तो।
देखिए कितना क्या होगा ये तो बताना मुश्किल है, पर जिस रफ्तार से हम जा रहे हैं ये सोचे कि डेढ़ डिग्री में हम इसको रोक लेंगे, ये संभव इस वक्त नहीं है। वो जो विल, पॉलिटिकल विल चाहिए देशों को, वो है नहीं। और ख़ास तौर से मैं इस पर अमेरिका का दोषी मानूंगा, क्योंकि सबसे बड़ा मुल्क, सबसे ज़्यादा धनी मुल्क अगर इसकी जिम्मेदारी नहीं लेता तब दूसरे मुल्कों को ये जिम्मेदारी उठाना, निभाना मुश्किल है। तो ये तो एक ट्रीटी की बात रही, पर अंदरूनी फोर्सेस काफ़ी एक्टिव है इस वक्त कि हम कोयला, गैस, ऑयल ये सब छोड़ के रिन्यूएबल्स के रास्ता ढूंढें। और रिन्यूएबल्स की इस वक्त कॉस्ट क्योंकि कमी हुई, कम हुई है, तो इसीलिए वहाँ आशा है कि रिन्यूएबल्स की इस तरह से कॉस्ट अगर कम होगा, इकोनॉमिकली ज़्यादा संभावना है कि इन चीज़ों को हम फेज़ आउट कर पाएंगे ज़्यादा जल्दी। बनस्पत दो चीज़ है इसमें, एक तो है रात दिन की बात है, हमें स्टोरेज चाहिए, स्टोरेज, बैटरी, बैटरी टेक्नोलॉजी किसके पास है, रिसोर्सेज किसके पास, ख़ास तौर से हिंदुस्तान के लिए चीन के पास है। तो हम अपना टेक्नोलॉजी क्या विस्तार करेंगे, दुनिया में टेक्नोलॉजी की इस पर विस्तार क्या होगी, एक तो ये सवाल है। तो बैटरी टेक्नोलॉजी के साथ ये जुड़ा हुआ है। दूसरी बात ये सोचिए, ये सीजनल डिफरेंस भी होता है, क्योंकि आप रिन्यूएबल्स पे जा, जाते हैं, हवा, विंड बरकरार नहीं रहता हर हर वक्त पे। इस वक्त जर्मनी में इस समर में विंड का एनर्जी काफ़ी कम रहा। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए सीजनल स्टोरेज की भी ज़रूरत है। सीजनल स्टोरेज कैसे होगा, हमारे लिए तो कम से कम हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम्स हैं तो हम उनको कन्वर्ट कर सकते हैं सीजनल स्टोरेज के। तो और दूसरे मुल्क क्या करेंगे मालूम नहीं है कि ये बात पहली बार आया है कि रिन्यूएबल्स हर सीज़न में बराबर नहीं होता है, सीजनल स्टोरेज भी चाहिए। तो इन सब टेक्निकल सवाल भी है, पर अच्छी बात है, आशा का किरण ये है कि रिन्यूएबल्स का दाम इतने घट रहे हैं, इस तेज़ी से घट रहे हैं कि हो सकता है इकोनॉमिक कारणों से भी ग्लोबल वार्मिंग के प्रति थोड़ी सी हमारी नज़र ज़्यादा जाएगी, रिन्यूएबल ज़्यादा करेंगे। जनता की राजनीतिक चेतना और टेक्नोलॉजी की संभावना देखते हुए मैं निराश नहीं हूँ, पर यह सोचना कि डेढ़ डिग्री में हम रुक जाएंगे, ये शायद इस वक्त काफ़ी दिक्कत की बात नज़र आती।
तो उम्मीद है कि दुनिया बचाने के लिए जो प्रेशर बन रहा है वह कुछ कारगर होगा। शुक्रिया।